नमस्कार दोस्तों, Edusat के नेटवर्क में आपका स्वागत है। हमारे आज के व्याख्यान का विषय है Internet, अंतर्जाल। हमने इस पर चर्चा कल भी की थी, तो दोस्तों आज इसी का दूसरा भाग है। आज हम बात करेंगे ईमेल के बारे में, अटैचमेंट के बारे में, जो अलग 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 तरह की ईमेल है, जैसे कि जीमेल, याहू मेल, इसी पर और बहुत कुछ चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे Internet से रिलेटेड। तो दोस्तों इस लेक्चर के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे subject expert doctor U S Pandey, associate professor, school of open learning, Delhi विश्वविद्यालय। तो मैं इनका स्वागत करना चाहूँगी। आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।
नमस्कार।
नमस्कार।
नमस्कार। आज हम Internet की और विधाओं के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। अभी तक जो हमने देखा कि Internet क्या चीज़ होती है और किस तरीके से कंप्यूटर्स को जोड़ करके एक अलग बड़ा नेटवर्क बनाया जाता है, जिसको हम अंतर्जाल के नाम से या Internet के नाम से कहते हैं, जो कई नेटवर्कों का को एक साथ ले करके या किसी एक इंडिविजुअल कंप्यूटर्स को अटैच करके बनाया जाता है। Internet के थ्रू जो बहुत सारी सुविधाओं हैं उसमें एक जो महत्वपूर्ण है ईमेल। ईमेल आप सभी जानते होंगे, जिसको हम इलेक्ट्रॉनिक मेल के नाम से जानते हैं। ईमेल इलेक्ट्रॉनिक मेल का संक्षिप्त रूप है। यह कंप्यूटर द्वारा Internet के माध्यम से पत्र भेजने का एक तरीका है। आमतौर पर Internet पर कई मुफ्त ईमेल सेवाएँ उपलब्ध हैं। आप सभी जानते हैं इस समय Internet का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल ईमेल के रूप में किया जाता है। इस ईमेल के ज़रिए, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि आप अपने मैसेज को किसी के थ्रू किसी को भेज सकते हैं, आप अपने अटैचमेंट को, अपने किसी डॉक्यूमेंट को किसी के पास भेज सकते हैं, आप अपने पत्र को किसी के भे, को भेज सकते हैं। साथ ही साथ किसी भी तरीके की सूचनाओं को सिर्फ एक व्यक्ति को नहीं, उससे संबंधित सारे व्यक्तियों को या आप कह लीजिए उस समूह के सारे लोगों को एक साथ भेज सकते हैं। आज की तिथि में इसकी अपनी मान्यता भी है। अगर आपने कोई पत्र ईमेल के द्वारा लोगों को भेजा है तो वह कानूनी रूप से भी मान्य है। या दूसरे शब्दों में कहे, आप यह नहीं कर सकते कि आपको पत्र मिला नहीं, क्योंकि ईमेल के द्वारा भेजी गई लगभग सभी सूचनाएँ यह मान ली जाती हैं कि आप तक पहुँची हैं। यह अलग बात है कि आप उसको अक्सर ईमेल चेक करते हैं, देखते हैं या नहीं, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपको जो सूचना इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से भेजी गई है वो आपको मिल गई है और आपने उसको अच्छी तरीके से देख लिया है।
इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है कि पहले जैसे बहुत बड़ी-बड़ी फाइलें किसी को भेजनी होती थी, उन फाइलों को भेजने के बाद आप उसका फॉलोअप एक्शन करते थे। इस ईमेल के जरिए आप उस सूचना को चिट्ठी के माध्यम से, लेटर के माध्यम से, जो कंटेंट के माध्यम से तो भेज ही रहे हैं, साथ में पूरी की पूरी फाइल इसी पर अटैच कर सकते हैं। जो उसका फ़ायदा होगा कि आगे पढ़ने वाला आदमी उससे संबंधित सारे डॉक्यूमेंट को अच्छी तरीके से रिव्यू कर सकता है और अगर ज़रूरत है तो उसी के रिस्पांस में चीज़ें दे सकता है। ईमेल में वैसे तो बहुत सारी सुविधाएँ हैं, ले-, लेकिन हम आपको बताते हैं कि उसमें एक ऑप्शन है बीसीसी, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। आपने देखा होगा उसमें लिखा होता है बीसीसी। ब्लाइंड कार्बन कॉपी का प्रयोग उस मैसेज के लिए किया जाता है जो कि दूसरे मैसेज प्राप्त करने वालों से अदृश्य होता है। ये बहुत कम प्रयोग होता है। अक्सर आप कुछ ईमेल भेजना चाहते हैं लोगों को और साथ में उसी के, उसी कंटेंट को किसी को बीसीसी के फॉर्म में भेजना चाहते हैं। उद्देश्य होता है कि आप ये चाहते हैं कि भेजने वालों को यह जानकारी न मिले कि किस किस और को हमने ये मैसेज दिया है। तो इस एक ब्लाइंड कार्बन कॉपी का भी एक कंसेप्ट ईमेल में होता है। साथ में ईमेल का प्रयोग करते समय सीसी का प्रयोग भी करते हैं। सीसी का मतलब कार्बन कॉपी। कार्बन कॉपी का मतलब जो मेल आपने किसी को भेजा है बिल्कुल वही ईमेल की कॉपी उस मैसेज के लिए किया जाता है जो मैसेज आप शेयर करना चाहते हैं और उसका रिस्पॉन्स न करें। तो कार्बन कॉपी का भी इस्तेमाल बहुत होता है अगर आप किसी फॉर्म में किसी और को भी कार्बन कॉपी भेजना चाहते हैं। अटैचमेंट के बारे में हमने पहले भी बताया आपको, इसका प्रयोग मैसेज के साथ किसी फाइल को, चाहे वो डॉक्यूमेंट फाइल हो डॉक्स के फॉर्म में, या फोटो फाइल हो, अथवा कई फाइलों के समूह को जिप फाइल के हो या एडोब की पीडीएफ फाइल हो, जिससे अटैचमेंट उसी फॉर्मेट में प्राप्त होती है जिस फॉर्मेट में हम फाइल या फोटो को भेजते हैं। दोस्तों, आपको जानकर ये हश्र होगा कि आप इन अटैचमेंट में पूरी की पूरी मूवी भेज सकते हैं, पूरी की पूरी पिक्चर भेज सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि फ़ाइल की साइज़ बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी-बड़ी फाइलें हैं, तो आप उसको जिप फॉर्मेट में कन्वर्ट करके भी भेज सकते हैं, जिससे जो प्राप्त करता है वह उस फाइल को अनजिप करके दोबारा देख सकता है उन सभी डॉक्यूमेंट को। कहने का मतलब यह है कि आप बहुत सारी सूचनाएं एक साथ इकट्ठा करके आप अटैचमेंट के थ्रू किसी और को भी, जिसको भी भेजना चाहते हैं, पूरे विश्व में कहीं भी किसी को भेज सकते हैं।
अटैचमेंट का एक अपना तरीका है। हर ईमेल की जो सुविधाएँ प्रदान की जाती हैं उसमें अटैचमेंट एक फ़ाइल के रूप में आपको जैसे ही अटैच करेंगे आप उसका साइज़, फ़ाइल का नाम और उसका फॉर्मेट, ये सभी कुछ उस पर प्रदर्शित होता है। इसमें ऐसी भी सुविधाएँ हैं, आप ऐसे सोचिए अगर आपको किसी को 10 फाइलें भेजनी है और आपने 10 फाइलों का अटैचमेंट बनाया तो एक एक करके आपने दसों फाइल अटैच कर दी, वो उस ईमेल को चले गई। दूसरी बार आपको ये महसूस होता है कि जो अगला सेंडर है, जिस किसी को भेजना है, उसको हमें 10 में से सिर्फ 5 फाइलें भेजनी है, तो आप ऐसे भी सुविधाएँ उसमें है कि आप उन 5 फाइलों को रिमूव कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो जिसकी ज़रूरत है या जिसकी आवश्यकता जिस जिस फाइल की है, आप उस आवश्यकता अनुसार उन फाइल को, उस डॉक्यूमेंट को, उस पिक्चर्स को आप उनको भेज सकते हैं। उदाहरण के तौर पर अब अगर आप किसी कॉन्फ्रेंस में गए हैं, आपकी कॉन्फ्रेंस से रिलेटेड, आपसे संबंधित जो आपका शोध पेपर है वो आपको इंडिविजुअली भेजा जा सकता है और कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर को सारे शोध पत्र भेजे जा सकते हैं। साथ ही साथ उससे संबंधित जो भी पुस्तिकाएँ हैं, जो पत्र हैं, वो आपको इंडिविजुअली भेजे जा सकते हैं, इंडिविजुअली अटैच किए जाते हैं और साथ ही जहाँ रिक्वायर्ड हो वहाँ सभी के सभी अटैचमेंट भेजे जा सकते हैं। कुछ पॉपुलर लोकप्रिय वेब आधारित ईमेल सेवाएँ, पॉपुलर Internet सर्विसेज, आपको ये जानते होंगे कि जीमेल जो गूगल द्वारा प्रधारित है, यह ईमेल सुविधा बहुतायत यूज़ होती है, बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होती है। आपको पता है, जैसे मैंने पहले भी कहा कि आप अभी तक Internet की जो ईमेल सर्विसेज हैं, आम तौर पर लोग बिना किसी कॉस्ट के, फ्री ऑफ कॉस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें इसके साथ साथ आपको बहुत सारी सुविधाएँ भी मिलती हैं। सुविधा का मतलब ये है, आप जैसे बहुत सारी सूचनाएँ आप जो भेजते हैं उसके साथ साथ काफ़ी कुछ सूचनाएँ आप ईमेल के अंदर ही, डेटाबेस के अंदर आप चीज़ों को स्टोर कर सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो उसको आर्काइव भी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, जितनी सूचनाएँ आप किसी को भेज रहे हैं उसका भी रिकॉर्ड ये जीमेल में मेंटेन रहता है। इसमें कुछ अलग-अलग किस्म के फोल्डर्स बने होते हैं। आप जानते होंगे कि जैसे आपकी उसमें सुविधाएँ इस तरह, जैसे उसमें सेंट करके फोल्डर है, सेंट करके फोल्डर का मतलब हुआ कि जितनी भी सूचनाएँ आप एक दूसरे को भेज रहे हैं उन सभी सूचनाओं का संग्रहण उसमें रहेगा। वो चाहे एक वर्ष पुरानी हो, दो वर्ष पुरानी हो या जितनी भी पुरानी है, उन सभी सूचनाओं का विशेष संग्रह उसमें होता है। दूसरे शब्दों में आप इस तरीके से कहते हैं, आपके पास सारा रिकॉर्ड इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल है।
जितनी भी सूचनाओं का आदान प्रदान कर रहे हैं। इसी तरीके से उसमें एक फोल्डर इनबॉक्स के नाम से होता है। लगभग सभी जो जीमेल हो, याहू मेल हो या और भी जितने भी मेल प्रोवाइड करने वाली सर्विसेज हैं, इनबॉक्स के अंदर जितनी भी नई मेल आती है आपको उसके बारे में जानकारी पता लग जाती है। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण जानकारी है, इसमें जिस मेल को आपने पढ़ा है उसके बारे में जानकारी होती है और जो अभी अनरीड मैसेजेस हैं उनको भी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, इन सभी मेल्स को, इन सभी सूचनाओं को, इन सभी फाइलों को आप एक डिफरेंट फोल्डर्स में बना करके रख सकते हैं। जैसे आपके ऑफिस से संबंधित कुछ फाइलें हैं, आपके ऑफिस से संबंधित कुछ मेल है, कुछ सूचनाएँ हैं, कुछ फाइलें हैं, उसको आप ऑफिस के फोल्डर में रख सकते हैं। कुछ ऐसी सूचनाएँ हैं जो आपकी व्यक्तिगत रूप से संबंधित हैं, उनको आप अलग तरीके से रख सकते हैं। कुछ ऐसी सूचनाएँ हैं जिनका आदान प्रदान आप ऑफिस के किसी विशेष पर्पज के लिए करते हैं, उनको आप अलग फोल्डर में रख सकते हैं। ऐसे कई किस्म के फोल्डर्स आप अलग-अलग बना करके दूसरे शब्दों में अलग-अलग फाइल मेंटेन कर सकते हैं इलेक्ट्रॉनिकली, जो आपके साथ हमेशा मेल पर अटैच रहती है। उदाहरण के तौर पर आजकल हम जब भी लोग बाहर जाते हैं, लगभग सभी डॉक्यूमेंट का स्कैन डॉक्यूमेंट वो अपने ईमेल के ऊपर भी रखते हैं। उदाहरण के तौर पर आप विदेश यात्रा पर हैं, अक्सर लोग अपने पासपोर्ट की पूरी कॉपी, वीज़ा से संबंधित सारी सूचनाएँ और सारी चीज़ें स्कैन करके आप अपने ईमेल में डाल देते हैं। उसका फ़ायदा ये है, विश्व के किसी भी पार्ट में कहीं भी आप जा रहे हैं, आपको ज़रूरत है, तुरंत आपने ईमेल खोला और वहाँ से कॉपी निकाल ली। इसी तौर पर छोटी-छोटी सूचनाएँ, जैसे आपने अपना सीवी, अपना बायोडाटा, अपनी सूचना भी सारी ईमेल पर डाल रखी है, जब भी किसी को आवश्यकता हुई आपने उस मेल को फॉरवर्ड कर दिया, या जिस किसी भी जगह आपको ज़रूरत पड़ती है आपने उस बायोडाटा या सीवी की कॉपी को निकालकर इस्तेमाल कर लिया। तो यह जीमेल सिर्फ सूचना के आदान प्रदान का ही माध्यम नहीं बना, आपकी सारी सूचनाओं को एकत्रित करके बहुत ही आसान रूप में सभी कुछ अकाउंट में मेंटेन है। आपको बताना ये चाहते हैं कि ये सारी सुविधाएँ आपको मुफ्त मिल रही हैं, सिर्फ आप अपने Internet सर्विसेज इस्तेमाल कर रहे हैं। ये इन कंपनियों द्वारा ये चीज़ें आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। उनमें एक अच्छा खासा अमाउंट का आपको सुविधा, अच्छा खासे अमाउंट की स्पेस प्रोवाइड की जा रही है जिसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें चाहिए आप बहुत सारे फोल्डर्स बनाइए, सारी पिक्चरें आप उसमें रख सकते हैं। बहुत सारी सूचनाएँ जो ये मेल्स क्लाउड के फॉर्म में आपकी सारी सूचनाओं को स्टोर करती है। आप सोच सकते हैं, आप लगभग हज़ारों मेल रिसीव करते हैं, उन सबको बहुत अच्छे तरीके से संगठित करके आपको जिस किसी मेल की ज़रूरत है वो आप निकाल सकते हैं। बहुत ही आसान सर्चिंग के मेथड्स अवेलेबल हैं। आप अगर कोई दो साल पुराना ईमेल भी चेक करना चाहते हैं, आप अपने अकाउंट में जाइए और वहाँ से सर्च कीजिए। अगर आपको कुछ चीज़ें नहीं भी याद आ रही हैं, कुछ डेट्स याद हैं, कुछ ईमेल सेंडर का नाम याद है या कोई और भी सब्जेक्ट याद है, तो आप उन पे उस पे आधारित करके भी आप उन सूचनाओं को ईमेल से भी निकाल सकते हैं। कुल मिलाकर हम ये बताना चाहते हैं कि ईमेल का जो उपयोग हो रहा है वह सिर्फ सूचनाओं को तात्कालिक प्रयोग के लिए नहीं, आप इसको बहुत बहुतायत समय के लिए बहुत अच्छी तरीके से पूरा का पूरा डेटाबेस मेंटेन करने के लिए सारी सूचनाओं को एकत्रित करके अच्छे तरीके से इस्तेमाल करने के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं। जीमेल की अपनी सुविधाएँ हैं और जीमेल अपने तरीके से बहुत सारी सुविधाओं को प्रदान करता है। इसी तरीके से याहू मेल भी बहुत इस्तेमाल होता है, काफ़ी पुराना है। इस मेल को भी लोग इस्तेमाल करते हैं और इस मेल की अपनी कुछ विशेषताएँ हैं। तो कुछ लोगों को जीमेल पसंद आता है, कुछ याहू मेल की सुविधाएँ इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे साथ साथ एक बहुत ही popular mail service Rediff mail के नाम से जाता है। रेडिफ डॉट कॉम की ये सर्विसेज हैं। आप इसमें मेल के थ्रू और भी बहुत सारी चीज़ें देख सकते हैं। रेडिफ साइट के थ्रू आप ई कॉमर्स एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये सभी जितनी भी सेवाएं हैं ये लगभग मुफ्त सेवाएं आपको प्रदान की जाती हैं। साथ ही साथ हर बार ये नए अपडेशन के फॉर्म में आती हैं। कभी आपको ये डेट वाइज फॉर्मेट के रूप में इन सूचना को एकत्रित कराती हैं, कभी आप वो अनरीड और रीड के फॉर्म में, कभी और भी बहुत विशेष रूप में आपको ये तरह-तरह के सुविधाएं आपको डे टू डे बेसिस पर प्रोवाइड करती रहती हैं। दूसरी जो चीज़ हमने बताई आपको, इन साइट्स का अटैचमेंट ई कॉमर्स की वेबसाइट से भी है, तो अगर आप कोई ऐसी इंफॉर्मेशन भी चाहते हैं तो वो इंफॉर्मेशन भी आपको रेडिफ मेल, याहू मेल या जीमेल के थ्रू प्राप्त कर सकते हैं। हॉटमेल एक बहुत पुरानी सर्विस है, आपको शायद जानकारी होगी कि ये इस सर्विस के थ्रू भी बहुत सारी सूचनाओं का आदान प्रदान आप आसानी से कर सकते हैं। तो ये हॉटमेल भी रेडिफ मेल, याहू मेल जीमेल की तरह ही एक सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनी है जो आपको मुफ्त ईमेल प्रोवाइड करने की सुविधा देती है। ऐसी और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो इस तरीके की सेवाएं प्रदान करती हैं। इतना ही नहीं, ये तो कंपनियां प्राइवेट की, गवर्नमेंट की भी अपनी सर्विसेज हैं, वो सर्विसेज भी अपने ईमेल के थ्रू वो अपनों को इंटरनली प्रोवाइड करती हैं सूचनाओं के आदान प्रदान में। कुछ लोकप्रिय वेब आधारित ईमेल सेवाएं और भी हैं, जैसे ई पत्र, ई लेटर, Sify, India Times, Zapak mail. इसके अलावा और भी बहुत सारी सुविधाएं हैं। आपने देखा जैसे इस पिक्चर में बहुत सारी चीज़ें आप किसको फेसबुक से भी अटैच कर सकते हैं, किसी और डिफरेंट काइंड के प्रोग्राम से ट्विटर पर भी अटैच कर सकते हैं, और बहुत सारी ऐसी जो सोशल साइट्स हैं उनका भी डायरेक्ट अटैचमेंट इन सभी मेल के थ्रू होता है, जिससे सूचनाओं के आदान प्रदान में बहुत सारी सुविधाएं होती हैं। आपको जानकर ये खुशी होगी कि आजकल ईमेल की जो सुविधाएं हैं वो हिंदी के साथ-साथ आपकी और जो भाषाएं हैं उसमें भी अवेलेबल हैं। अगर आप चाहें तो कन्नड़ में ईमेल भेज सकते हैं, अगर आप चाहें तो तेलुगु में ईमेल भेज सकते हैं, अगर आप चाहें तो उर्दू में ईमेल भेज सकते हैं। ये एक सुविधा जो पहले नहीं अवेलेबल थी, आजकल अधिकतर नई ईमेल सेवाएं इंडिक यूनिकोड का समर्थन करती हैं, जिस कारण हिंदी में ईमेल भेजना संभव है। गूगल की सेवा जीमेल हिंदी आदि भारतीय भाषाओं के लिए सर्वोत्तम है। तो आपको जानकर ये खुशी होगी, जैसे पहले आप पत्र लिखते थे और हिंदी में अपनी भावनाओं को किसी के पास पहुंचाने की कोशिश करते थे अपनी भाषा में उल्लेख करके, ये सुविधा भी जीमेल में उपलब्ध है। अब आप अपनी जो कन्वे करने के तरीके हैं, जो आप संदेश लिखना चाहते हैं, वो अपनी किसी भी भाषा में, कोई ज़रूरी नहीं कि आप हिंदी में लिखिए, कोई ज़रूरी नहीं कि आप किसी और भाषा में, जिस किसी भाषा में आपको लगता है कि आप अपनी सूचनाओं का आदान प्रदान करना चाहते हैं, जो आपकी भावनाओं को और दूसरे की भावनाओं को जानने के लिए बहुत आवश्यक है, उन भाषा का इस्तेमाल भी जीमेल में, ईमेल में कर सकते हैं। जीमेल में हिंदी लिखने के लिए गूगल का इंडिक टाइपिंग टूल अंतर्निर्मित होता है। अन्य ईमेल सेवाओं के लिए आप ऑफलाइन हिंदी टाइपिंग टूल का प्रयोग कर सकते हैं। आपने देखा होगा आजकल लोग मोबाइल पर भी हिंदी में एसएमएस भेजने की प्रक्रिया बहुत अच्छी तरीके से चल रही है। हिंदी का मतलब अन्य भाषाओं से भी संबंधित, जिस भाषा में भी आपको लगता है कि आप अच्छी तरीके से टाइपिंग कर सकते हैं, उसके कीबोर्ड भी अवेलेबल हैं। जैसा आपको बताया हमने, जीमेल में जीमेल में ये सुविधा है, आप उस पर उन्हीं का कीबोर्ड इस्तेमाल करके आप हिंदी को टाइप कर सकते हैं और इस मेल को दूसरे को भेज सकते हैं।
Type of Internet Explorer. Internet Explorer Microsoft का वेब ब्राउज़र है। हाल ही में इसका लॉन्च किया गया नया संस्करण आई एट है। आपको एक शब्द बता दें, सर्च इंजन नाम की चीज़ जो Internet में बहुत इस्तेमाल होती है, जिसके थ्रू आप सूचनाओं को ढूँढने में, वेबसाइट को ढूंढ करके उसको प्रयोग में लाते हैं। Internet एक्सप्लोरर एक तरीके का ऐसा ही सर्च इंजन है। साथ में इसके नए वर्जन लॉन्च किए गए हैं। इसमें के इसके द्वारा इस्तेमाल जब आप वेबसाइट को सर्च करते हैं और वेबसाइट को इस्तेमाल करते हैं तो उसमें इनकी सहायता ली जाती है। ऐसे बहुत सारी ऐसे सर्च इंजन अवेलेबल हैं, जैसे हमने बताया आपको मोजिला, गूगल क्रोम आपने सुना होगा, Internet एक्सप्लोरर, सफारी, ऐसे बहुत सारी चीज़ें इस, इस सुविधाएँ अवेलेबल हैं जिसमें जिसके थ्रू आप अपनी सूचनाओं को, अपने से संबंधित जो सूचना है किस वेबसाइट में है और कहाँ से मिल सकती है, उसको ढूँढने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, जो हमें नए-नए और अच्छे तरीके से चीज़ों को ढूंढ करके कम से कम समय में आपको प्रोवाइड कराती है। Internet एक्सप्लोरर माइक्रोसॉफ्ट के अनुसार अब तक का सर्वोत्तम ब्राउज़र है। नया आई पुराने संस्करण से 40 गुना तेजी से चलता है। गूगल के अनुसार भी यह ब्राउज़र फायरफॉक्स और क्रोम दोनों से तेज, जैसा मैंने आपको बताया, ऐसे बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है। Internet एक्सप्लोरर उसमें से एक है। आप जब भी Internet का इस्तेमाल करते हैं आपको ये सारी चीज़ें दिखाई पड़ेंगी और आप इसके थ्रू, जैसा मैंने आपको बताया कि आप अपनी सूचनाओं को, अपनी जो भी ढूँढने की चीज़ें उससे संबंधित अगर सेंटेंस को, वर्ड को, फाइल को आप इसमें टाइप करते हैं तो ये आपको संबंधित वेबसाइट को निकाल करके या उससे संबंधित जो भी डॉक्यूमेंट है वो आपके सामने निकाल कर देता है और उससे आप उसको और आसानी से एडवांस वर्जन के तरीके से ढूंढ करके चीज़ों को इस्तेमाल कर सकते हैं। गूगल क्रोम आज के समय में बहुतायत इस्तेमाल होने वाला ये भी एक टाइप का एक्सप्लोरर है गूगल क्रोम। इसकी सहायता से भी बहुत सारी सुविधाएँ सिर्फ फाइल ढूँढने के लिए, वेबसाइट ढूँढने के लिए या एडवांस कंटेंट की जानकारी के अलावा भी बहुत सारी सूचनाओं को स्टोर करना, उससे संबंधित और भी तरह-तरह की सुविधाएँ इस गूगल क्रोम में अवेलेबल हैं, जिसकी सुविधा को आप गूगल के और सुविधाओं से भी अटैच कर सकते हैं।
हम आपको सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि जितना हम बता रहे हैं आपको शायद जानकर ताजुब होगा, ये सिर्फ नाम मात्र की चीज़ें हैं। जब आप इसको इस्तेमाल करना सीखिए तो ये बहुत बड़ा सिस्टम है और लगभग बहुत सारी ऐसी सुविधाएं इसमें उपस्थित हैं जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते कि ऐसी सुविधाएं गूगल के द्वारा आपको मुफ्त रूप से प्रोवाइड की जा रही हैं। कुछ सुविधाएं ऐसी भी हैं जिसके लिए आपको शायद कुछ अमाउंट भी पे करना पड़ता है। वो विशेष रूप से सुविधाएं उन लोगों को दी जाती हैं जिनका इस्तेमाल वो पर्सनल पर्पस के लिए या किसी ऑफिशियल कंसेप्ट में बहुतायत इस्तेमाल कर सकते हैं। ओपेरा मिनी और ऐसे और भी ब्राउज़र्स जो हमने आपको बताएं जिनके द्वारा हर एक का अपना एक स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है। लगभग सभी, चाहे वो गूगल क्रोम हो, चाहे वो Internet एक्सप्लोरर है, चाहे वो ओपेरा मिनी हो या मोजिला फायरफॉक्स, ऐसी बहुत सारे इंजन है और सब में अपने से अच्छे से अच्छे तरीके की सुविधाएं प्रदान करने की क्षमता है। Internet एक्सप्लोरर में सफारी भी का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। जैसा मैंने आपको बताया, ऐसे हजारों सर्च इंजन्स और एक्सप्लोरर के फॉर्म पड़े हुए हैं जिसके थ्रू आप सूचनाओं को अच्छी तरीके से ढूंढ सकते हैं। ढूंढने का मतलब सिर्फ सूचनाओं को अप टू डेट, ऐसा नहीं कि आप किसी विश्वविद्यालय के बारे में कोई सूचना चाहते हैं तो आपको किसी और चीज़ की जानकारी मिलेगी। उससे संबंधित जो सटीक जानकारी होगी उस सूचना को प्रदान कराने की कोशिश ये सभी करते हैं, या आप दूसरे शब्दों में कहें उस सूचना की तह तक पहुंचना, वह सूचना आपको कहाँ से अच्छी से अच्छी तरीके से मिल सकती है। तीसरी चीज़ एक ऑप्टिमाइजेशन नाम की चीज़ है। जैसे उदाहरण के तौर पर आप किसी भी ऐसी वेबसाइट के बारे में जाना चाहते हैं जहां से कोई सटीक इंफॉर्मेशन एडमिशन के बारे में मिलती, ऐसी वेबसाइट को अगर आप ढूंढना चाहेंगे तो आपको सबसे पहले वो वेबसाइट मिलेगी जिसको बहुतायत लोगों ने इस्तेमाल किया होगा या जिससे काफ़ी लोगों ने अच्छी सूचनाएं इकट्ठे करने की कोशिश की होंगी। तो इन सब में, इन सभी ब्राउज़र सर्च इंजन्स के पास ऐसे मैकेनिज्म अवेलेबल होते हैं जिससे उनको पता होता है कि कौन सी वेबसाइट कितनी आसानी से अच्छी से अच्छी सूचनाएं, अप टू डेट सूचनाएं, अच्छी सूचनाओं का मतलब क्वालिटी ओरिएंटेड सूचनाएं जिनकी अपनी पूरी महत्ता है और सही सूचनाएं प्रदान करने वाली वेबसाइट हमेशा आपको दिखाई पड़ती है। उस सूचनाओं को देख करके आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि आप अगर चाहें तो सूचनाओं को डाउनलोड भी कर सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं और ऐसी भी सुविधा अवेलेबल है कि आप इन्हीं वेबसाइट के थ्रू सूचनाओं को अपलोड भी कर सकते हैं।
इंट्रानेट और एक्स्ट्रानेट में अभी तक आपने Internet के बारे में जानकारी ली। Internet जैसा मैंने आपको बताया बड़े बड़े सभी नेटवर्कों का एक समूह है, चाहे वो इंडिविजुअल कंप्यूटर्स हों, उन सबको अटैच करके आप Internet के थ्रू सूचनाओं का आदान प्रदान विश्व के किसी भी भाग में जहां भी नेटवर्क की सुविधा अवेलेबल है, गेटवे की सुविधाएं अवेलेबल हैं, आप कर सकते हैं। नया शब्द है इंट्रानेट और extranet. Intranet basically local network के नाम से जाना, जैसे आपने देखा यहाँ पर कई बार कुछ ऑर्गेनाइजेशंस, उदाहरण के तौर पर डिफेंस का अपना ऑफिस है, डिफेंस की ऑफिसेस या जो भी ऐसे अनुसंधान से रिलेटेड चीज़ें हैं, उदाहरण के तौर पर डीआरडीओ हो, डिफेंस का जो रिसर्च विंग है, वो अपनी कई लैब्स देश के कई भागों में रखता है। अक्सर उनकी सारी सूचनाएं वो Internet पर डालने के बजाय उन्होंने अपना एक इंट्रानेट क्रिएट कर रखा है। इंट्रानेट का एक बहुत सीधा सा एग्जाम्पल होता है, जैसे आप देखते हैं कि ऑफिसेस के अंदर लोकल टेलीफोन्स लगे हैं। लोकल टेलीफोन्स के मतलब क्या हो गए? इंटरनल फोन्स। इंटरनल फोन्स पर उन फ़ोन के थ्रू आप इंटरनली बात करते हैं और उसको बात करने पर आपका कोई चार्ज नहीं लगता क्योंकि वो इंटरनल मैकेनिज्म है। लेकिन अगर आप चाहें तो उसी टेलीफोन के थ्रू जीरो डायल या अलग से डायलिंग की फैसिलिटी भी उन पर अवेलेबल होती है। उदाहरण के तौर पर हम ये कहना चाह रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशंस का एक अपना इंट्रानेट स्ट्रक्चर होता है। डीआरडीओ का मैंने एग्जाम्पल दिया कि अगर उनके 10 लैब्स हैं तो वो अपनी 10 लैब को नेटवर्क कर सकती हैं इंट्रानेट के थ्रू। उसका जो सबसे बड़ा फायदा होगा कि जो उनके अंदर अपनी जो कम्युनिकेशन हो रही है, ऑफिशियल कम्युनिकेशंस हो रही हैं, वो किसी तीसरे आदमी नेटवर्क पर नहीं अवेलेबल रहती। ये बात अलग है कि इंट्रानेट की सुविधाएं भी Internet के थ्रू ही ली जाती हैं। आपके 10 ऑफिसेज हैं तो उन ऑफिसेज के जो आपको सूचनाओं का आदान प्रदान होगा वो Internet के थ्रू ही होगा, लेकिन वो इंटरनल नेटवर्क उनके स्ट्रांग होने से उनकी सूचनाओं को कोई और नहीं देख सकता। दूसरे शब्दों में ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे वो कंप्यूटर की कोई बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस हों या बड़े-बड़े ऑफिसेज हैं, रेलवे के ऑफिसेज हैं, उन्होंने अपना रेल नेट, अपना अलग से भी Internet बना, अपना इंट्रानेट बना रखा है स्ट्रक्चर। उस स्ट्रक्चर का फ़ायदा होता है कि रेलवे से संबंधित जितनी भी जानकारी है वो दूसरे सभी रेलवे ऑफिसेज से कम्युनिकेट हो सकती है, लेकिन उन सूचनाओं का आदान प्रदान आम रूप से और लोगों के लिए अवेलेबल नहीं रहता।
अच्छे जो ऑफिसेज हैं जिनकी बहुत सारे गोपनीय काम हैं, बहुत सारे अनुसंधान से रिलेटेड एक्टिविटी हैं, ये सभी ऑर्गेनाइजेशंस अपना इंट्रानेट क्रिएट करके रखती हैं और इन, इसके थ्रू वो अपनी जो सूचनाएँ हैं उनको बहुत अच्छी तरीके से सिक्योर कर सकती हैं। अब आप जानना चाहेंगे कि इंट्रानेट और Internet के बीच जो सूचनाओं का आदान प्रदान होता है उस पर कंट्रोल कैसे कोई नहीं देख सकता। इसके लिए हम आपको बताएंगे डिफरेंट फायरवॉल्स होते हैं। फायरवॉल का मतलब कोई फिजिकल फायरवॉल नहीं, ये एक सॉफ्टवेयर की श्रृंखला होती है जो आपको कुछ सूचनाओं को, जो सूचनाएं आपको देखनी चाहिए, जो आप देखने के योग्य हैं वो आपको दिखेंगी, अन्यथा और सूचनाओं को आप नहीं देख सकते। तो इसके लिए डिफरेंट फायरवॉल्स बने होते हैं। इंट्रानेट के बाद ये बेसिकली किसी संस्था के नेटवर्क के लिए प्रयोग होता है। Internet हमने जैसे आपको बताया कि इंटरनल नेटवर्क के लिए आप किसी भी संस्था में अगर आप चाहें तो Internet इंट्रानेट का प्रयोग कर सकते हैं। एक्स्ट्रानेट एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। एक्स्ट्रानेट किसी ग्रुप के नेटवर्क को मिलाकर बनता है, जैसे कि सप्लायर्स, कस्टमर इत्यादि। एक्स्ट्रानेट का इस्तेमाल अक्सर ई कॉमर्स की साइट्स के लिए किया जाता है। जैसा मैंने बताया आपको कि बिजनेस के बहुत सारे पार्ट्स में जहां पे भी ई कॉमर्स की एक्टिविटीज इन्वॉल्व होती हैं, ई कॉमर्स का मतलब कंप्यूटर के थ्रू सामान को खरीदना, बेचना। आजकल आपने देखा होगा कि आप बहुत सारे आइटम्स को कंप्यूटर के थ्रू उसके ही आप जाइए वेबसाइट पर सामान खरीदिए और खरीदने के साथ साथ आप उसकी ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं। इन सभी सुविधाओं को अगर एकत्रित करके कुछ ऑर्गेनाइजेशंस मिल करके एक्स्ट्रानेट का निर्माण करती हैं और एक्स्ट्रानेट भी Internet के थ्रू ही इस्तेमाल होता है। जैसे मैंने आपको बताया कि Internet में भी ये सुविधा होती है कि आप इंट्रानेट को भी Internet के थ्रू इस्तेमाल करेंगे, साइमल्टेनियसली एक्स्ट्रानेट भी Internet के थ्रू ही इस्तेमाल होगा। फ़र्क ये हुआ कि उनका अपना इंटरनल नेटवर्क हुआ, जो नेटवर्क बाहर भी एक्सेस किया जा सकता है। एक्स्ट्रानेट में भी ऐसी सुविधाएं अवेलेबल होती हैं कि आप अपने ग्रुप को बनाइए और उसके बाद इसको Internet के थ्रू इस्तेमाल कर सकते हैं। इंट्रानेट के Internet लाभ, advantage of intranet over internet. हमने आपको जैसे बताया कि जो इंट्रानेट का सबसे महत्वपूर्ण अंग है वो है कि जो अपनी कंपनियां हैं वो अपनी सूचनाओं को अपने ही ऑफिस में ज़्यादा शेयर करती हैं।
अगर कोई ऐसी सूचना हुई जो बाहर के लोगों के लिए जानना जरूरी है, उनको तो वो सूचनाएं बाहर देते हैं, अन्यथा वो सूचनाएं आपके ऑफिशियल पर्पज के लिए, अपने उद्देश्य के लिए ही इस्तेमाल की जाती हैं। तो इंट्रानेट का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है जो अपनी कंपनियों की, अपनी ऑर्गेनाइजेशंस की, उदाहरण के तौर पर विश्वविद्यालय में कोई शोध वर्क चल रहा है तो अगर उस विश्वविद्यालय के Internet पर फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं तो वो विश्वविद्यालय अपने दूसरे विश्वविद्यालय या उससे संबंधित जो भी शोध संस्थान हैं वो सभी अगर इंट्रानेट पर अवेलेबल हैं तो उनके बीच आसानी से इंटरेक्शन हो सकता है, कम्युनिकेशन हो सकता है। संबंधित सूचनाएं जो कि महत्वपूर्ण हैं, गोपनीय हैं और शोध से संबंधित हैं, वो सूचनाएं इंट्रानेट के थ्रू भेजी जा सकती हैं और उन सूचनाओं को उनसे संबंधित जो भी वैज्ञानिक उस क्षेत्र में काम कर रहे हैं उनके अलावा किसी और को उन सूचनाओं को जानकारी नहीं होगी, जब तक कि ऐसी कोई सूचना नहीं है जो बाहर आम जनता के लिए जाननी जरूरी है, उसको भी बताया जा सकता है। हमने भी आपको बताया इंट्रानेट और Internet में इस्तेमाल करने के लिए आप जैसा देख सकते हैं फायरवॉल का इस्तेमाल किया जा रहा है। Internet और इंट्रानेट के बीच में ये जो फायरवॉल है इसका एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। इस फायरवॉल के थ्रू आप जो सूचना आप चाहते हैं कि लोगों तक पहुंचे सिर्फ वही सूचना मिलेगी, अन्यथा और सूचनाओं को आप नहीं देख पाएंगे। जैसा आपने ऑफिसेज में भी देखा होगा, कभी-कभी बहुत सारे ऐसे फायरवॉल लगे होते हैं जिसके कारण जो सूचना मैनेजिंग डायरेक्टर को जानी है, हो सकता है उस सूचना की जानकारी और लेवल पर लोगों को नहीं हो, तो उसके लिए भी डिफरेंट फायरवॉल्स इस्तेमाल किए जाते हैं जो ये ऑथेंटिकेट करता है कि कौन ऑथेंटिक है उस सूचना को देखने के लिए, समझने के लिए या उससे चीज़ों को अपडेट करने के लिए। तो फायरवॉल भी एक प्रोग्राम का कलेक्शन होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है जो अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल किए जाते हैं और इन फायरवॉल्स का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है सूचनाओं के को सिक्योर बनाने में, उसको सुविधाजनक बनाने में और उसको जो भी संबंधित लोग हैं उन्हीं लोगों तक पहुंचाने के लिए। विभिन्न प्रकार के फायरवॉल टेक्निक्स इस्तेमाल होती हैं। Various types of firewall techniques आपने जैसे बताया, आप देखिए डिफरेंट टाइप के फायरवॉल्स होते हैं और उनका अलग-अलग तरीके से भी इस्तेमाल किया जाता है।
पैकेट फिल्टर जो कि बहुत ही पॉपुलर चीज़ें हैं, traditional packet filtering firewall requires explicit packet filter for inbound and outbound connections. आप इस तरीके से समझ सकते हैं इसको कि जो भी आपका फायरवॉल है, अगर आप Internet कनेक्शंस के थ्रू काम कर रहे हैं तो ये फायरवॉल ये इंश्योर करता है कि जितने भी पैकेट्स आप भेज रहे हैं, आप जितनी भी सूचनाएँ आप बाहर भेज रहे हैं, उनमें और जो सूचनाएँ आप आ रही हैं उसकी क्या उपयोगिता है और आप उसके लिए उपयोगी व्यक्ति हैं या आप उसके लिए ऑथेंटिकेटेड है या नहीं, या उस सूचना को भेजने के लिए और उस सूचना को रिसीव करने के लिए। आपको बता दूँ, आपको जानकारी होगी कि आजकल जो बहुत बड़ी-बड़ी IT industries हैं उन सब में ऐसी सुविधाएँ अवेलेबल रहती कि अगर आप चाहें तो आप अपनी ईमेल से अपनी उस ऑर्गेनाइजेशन की इंटरनल एक्टिविटी को बाहर नहीं भेज सकते। ऐसे ही कुछ अनवांछित चीज़ें जो आपके लिए ज़रूरत नहीं है वो चीज़ें भी आप मेल पर नहीं रख सकते या मंगा सकते हैं। उसके लिए बीच में फायरवॉल्स की सुविधा अवेलेबल होती है जो आपको रोकती है चीज़ों को, जो चीज़ें रिक्वायर्ड नहीं है उसको रोकने, भेजने या उसको रिसीव करने के लिए। तो ये विभिन्न प्रकार के फायरवॉल टेक्निक्स हैं। पैकेट फिल्टरिंग उसमें एक है, एक तरीका है, ऐसे और भी आइडेंटिफिकेशन के डिफरेंट फायरवॉल्स होते हैं। विभिन्न प्रकार के फायरवॉल टेक्निक्स, एप्लीकेशन गेटवे, आपने देखा होगा यहाँ पर हमने एप्लीकेशन गेटवेज बना रखे हैं। इन्हीं फायरवॉल टेक्निक्स की वजह से कभी-कभी बहुत सारी ऐसी सूचनाएँ, फॉर एग्जांपल आपके ऑफिस में जो निर्धारित लोग हैं जिनसे मीटिंग होनी है, उनके ऑथेंटिकेशन के प्रोसेस के लिए भी आजकल सॉफ्टवेयर के थ्रू चीज़ें एक्टिविटीज़ होती हैं। उदाहरण के तौर पर अगर प्रधानमंत्री को किसी दूसरे व्यक्ति से मुलाकात करनी है तो उस चीज़ों की भी टेक्निक्स बनी है, वो एक प्रकार का फायरवॉल बिल्डअप किया होता है कि जो भी व्यक्ति मिलने आ रहा है उसकी ऑथेंटिकेशन को 100% इंश्योर करके ही तभी प्रधानमंत्री से मिलने के लिए जाना है। दूसरे तौर पर मैंने बताया ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटी में डिफरेंट इंट्रानेट सर्विसेज को जब आप Internet के थ्रू नेटवर्क फायरवॉल, फायरवॉल और डिफरेंट काइंड के और फायरवॉल्स के थ्रू चेक कर सकते हैं और जो भी संबंधित चीज़ें हैं उसको कंट्रोल कर सकते हैं, सिक्योर कर सकते हैं। सर्किट लेवल गेटवे भी टेक्निक्स है फायरवॉल के डिफरेंट, जिसमें आपने देखा डिफरेंट टाइप की चीज़ें हैं जो चेक करने के डिफरेंट मैकेनिज्म। मैं आपको जैसे बता रहा हूं कि फायरवॉल कोई एक तरीका ऐसा नहीं है जो हर जगह इस्तेमाल होगा। हर प्रकार के प्रयोगों में अलग-अलग तरीके के फायरवॉल्स की जिम्मेदारी होती है, अलग-अलग तरीके के फायरवॉल्स इस्तेमाल किए जाते हैं।
और अभी ऐसे बहुत सारे फुल प्रूफ सिस्टम की ज़रूरत है जिससे इन सभी चीज़ों को कंट्रोल किया जाए, क्योंकि हर एक टेक्निक में, हर एक प्रोग्राम के लिए, हर एक अलग-अलग इंट्रानेट एक्टिविटी के लिए, हर एक नेटवर्क के लिए अलग से फायरवॉल टेक्निक की ज़रूरत होती है, अलग से फायरवॉल की ज़रूरत होती है। तो किस सुविधा में, किस तरीके के नेटवर्क में कौन सा फायरवॉल टेक्निक लगेगा या कौन सा फायरवॉल टेक्निक बेस्ट सुटेबल होगा, ऐसी चीज़ों को भी देखनी है जो आपको स्टडी करने के बाद ही पता लगे कि, कि किस सिचुएशन में कौन सा फायरवॉल अच्छी तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। Various types of firewall technique में प्रॉक्सी सर्वर का भी एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। आपने देखा होगा कि बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस में Internet की कनेक्टिविटी के थ्रू प्रॉक्सी सर्वर के थ्रू होती है। कई बार सूचनाएँ एक जगह से फिर दूसरी जगह को जाता है राउटर और स्विचेस के द्वारा, डिफरेंट पीसी और डिफरेंट वायरलेस कनेक्शंस में। इन सभी सिस्टम को सिक्योर बनाने के लिए आपको डिफरेंट टेक्निक्स की ज़रूरत होती है, डिफरेंट फायरवॉल्स की ज़रूरत पड़ती है। आप इस तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर आपने देखा है कि आजकल आप बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं, ऑनलाइन बैंकिंग, बहुत सारी लाखों डॉलर की, अरबों डॉलर की ट्रांजैक्शंस आजकल कंप्यूटर्स के द्वारा हो रहा है। आप सोचिए कि आप अकाउंट से पैसा एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि गलतियाँ नहीं होती हैं, लेकिन न के बराबर हैं। जो फॉल्ट लगभग 0% है कि आप ई कॉमर्स की हजारों करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शंस डेली हो रही है। तो आप ये सोचिए कि आप डिफरेंट टेक्निक्स के जरिए इन सभी सिक्योरिटीज़ को आप कंट्रोल करते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रॉनिक एक्सपर्ट्स बैठे हैं जो आपकी पेमेंट को बीच में भी ब्रेक कर लेने की कोशिश करते हैं, और कभी-कभी ऐसा भी होता है, आपने सुना होगा कि मनी ट्रांजैक्शन कहीं और होना था और कहीं और हो गया, या आपने पैसे जमा कराए वो बैंक तक नहीं पहुंचे, कुछ और भी चीज़ें हो गई। हम आपको ये कहना चाहते हैं कि ऐसी बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो इन सभी चीज़ों को कंट्रोल करने में, सिक्योर करने में एक अपना महत्वपूर्ण योगदान देती हैं। अब आपको हम कुछ नेट एटिकेट्स के बारे में, जैसे ईमेल के बारे में हमने आपको बताया कि बहुत सारी सुविधाएं आपके पास Internet में उपलब्ध हैं, ऐसे ही Internet पर भी बहुत सारी सुविधाएं अवेलेबल हैं, लेकिन Internet को इस्तेमाल करने के लिए साथ में ही आपकी ईमेल को भी इस्तेमाल करने के लिए कुछ नियम बने हुए हैं। इसको हम कानून नहीं कह रहे हैं, ये नियम बने हैं जिनको आप अगर पालन करते हैं तो ये चीज़ें अच्छी होती हैं। जैसे ट्रैफिक के रूल्स बने हैं तो ट्रैफिक रूल में अगर टू वे ट्रैफिक है तो अगर लोग अपनी रास्ते का सही इस्तेमाल करेंगे तो दिक्कत नहीं आएगी। ऐसे ही नेट एटिकेट्स भी कहलाते हैं, ईमेल एटिकेट्स भी कहलाते हैं, जिनको इस्तेमाल करना आपको नियम से आना चाहिए। उदाहरण के तौर पर ईमेल के लिए कुछ सुविधाएं हैं, जैसे अक्सर आपने देखा होगा कि आप अगर यूज़ कर रहे हैं ईमेल तो किसी के अटैचमेंट को आपने कहीं और फॉरवर्ड कर दिया। अक्सर अमूमन ऐसा नहीं करना चाहिए। जब तक आप उस व्यक्ति से ये परमिशन ना लें कि आपकी भेजे हुए डॉक्यूमेंट, आपके भेजे हुए अटैचमेंट हम किसी और को फॉरवर्ड करना चाहते हैं। इतना ही नहीं, किसी और की भेजी हुई कोई और सामग्री आप किसी और को भेज रहे हैं, ये भी जो है आपके लिए ठीक नहीं है। इसके लिए भी आपको नियमतः परमिशन लेके ही काम करना चाहिए। तीसरी चीज़, ईमेल और हर चीज़ सूचनाओं भेजने का एक तरीका होता है। अमूमन हम कैपिटल लेटर्स में चीज़ों को नहीं लिखते, उसका एक ऐसा कोई नहीं रिस्ट्रिक्शन है कि आप नहीं इस्तेमाल कर सकते, बट उसके कुछ नियम बने हुए हैं कि आप ईमेल के एटिकेट्स होते हैं उनको इस्तेमाल करना चाहिए। ऐसे ही नेट के भी एटिकेट्स होते हैं। नेट एटिकेट के लिए जैसे हमने बताया आपको, यू हैव नो प्राइवेसी, ये आपको तो जानता ही होगा, सब कुछ अगर आप नेट पर कर रहे हैं तो आपकी प्राइवेसी ना के बराबर है। अपने कंप्यूटर में हमेशा एंटीवायरस का भी इस्तेमाल कर और डू नॉट प्लेगराइज। आप चीज़ों को कभी-कभी आप किसी के डॉक्यूमेंट को कहीं से उठाते हैं और उसको अपने नाम से इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ये नेट एटिकेट्स के खिलाफ है। आप किसी की सब उदाहरण के तौर पर किसी का शोध किया हुआ कोई कार्यक्रम है, किसी की कोई ऐसे पत्र जो किसी और ने अपने नाम से पब्लिश किया, आपने उठाया और Internet से उसको डाउनलोड कर अपने नाम से चीज़ों को पब्लिश कर दिया या अपने नाम से ही किसी को भेज दिया, ये सारी चीज़ें नेट एटिकेट्स के अंदर आती हैं। आपको ये चीज़ें नहीं करनी। अगर आपको लगता है कि उनके पत्र का इस्तेमाल करना है, उनके शोध का इस्तेमाल करना है, तो नियमतः आपको उनसे परमिशन लेनी होगी और आपको ये उनसे पूछना होगा कि आप उन चीज़ों का इस्तेमाल अपने पर्सनल पर्पस के लिए कर सकते हैं या नहीं, या किसी सार्वजनिक जगह पर उसको इस्तेमाल कर सकते हैं कि नहीं। इसको एक्नॉलेजमेंट के फॉर्म में अगर आप कहीं इस्तेमाल कर भी रहे हैं तो ये भी आपको दर्शाना चाहिए और दर्शाना चाहिए। अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशंस को प्रोटेक्ट कीजिए।
क्योंकि ऐसी बहुत सारी सूचनाएँ हैं, जैसा आपको बताया कि अगर ये सारी सुविधा Internet पर उपलब्ध है तो इसका कोई मिसयूज़ भी कर सकता है। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि आपको अपनी सारी सूचनाओं को अच्छे तरीके से इस्तेमाल कीजिए और उनको प्रॉपर डेटाबेस में, प्रॉपर सिक्योर सिस्टम में मेंटेन करने की ज़रूरत है। अमूमन जैसे आपने अपना ईमेल अकाउंट बनाया, आपके पास ईमेल अकाउंट क्रिएट करने के बाद उसका पासवर्ड भी होता है। कभी-कभी आप बहुत लिबरल वे में वो ऐसी पासवर्ड और लॉगिन की चीज़ें आप औरों को भी बता देते हैं। ये नेट एटिकेट के खिलाफ है। इसका मतलब आपकी लिबर्टी नहीं, लिबरल एटीट्यूड नहीं है ये। इसका मतलब आप अपनी सूचनाओं को परमिशन दे रहे हैं एक्सेस करने के लिए किसी और को। किसी न किसी केस में तो ये ज़रूरत हो सकती है, बट अमूमन ये आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को एक्सेस गलत इस्तेमाल भी किया जा सकता है। उदाहरण के तौर पर अगर किसी व्यक्ति ने आपके ईमेल का अकाउंट का इस्तेमाल करके कुछ ऐसे ईमेल किसी को भेज दिए जो एज पर साइबर लॉ ठीक नहीं है, उस केस में you become a kind of culprit. तो ऐसी सूचनाओं को सिर्फ इसके लिए नहीं, और बहुत आपसे संबंधित कभी-कभी जो बहुत गोपनीय सूचनाएँ हैं वो आपने अपने ईमेल अकाउंट या कहीं भी रखने की कोशिश की है, वो सूचनाएँ भी लीक हो सकती हैं। ऐसे और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। Be careful when you download all, जब किसी भी चीज़ को आप डाउनलोड कर रहे हैं, सूचनाओं को आप डाउनलोड कर रहे हैं, तो आप उसके लिए केयरफुल रहिए। केयरफुल का उद्देश्य ये कहने का, अक्सर आपने देखा होगा आजकल पिक्चरें रिलीज होती नहीं और Internet पर अवेलेबल हो जाती हैं। अवेलेबल ही नहीं, लोग उन फिल्मों को घर में डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करके आपने पिक्चर को देख लिया, बात यहाँ तक तो ठीक है, Internet में आपने फिल्म को डाउनलोड किया without making any kind of payment. आप देखिए उससे उस हाउस को कितना नुकसान होता है जो फिल्म इंडस्ट्री है, क्योंकि वो सारी फिल्में तो आपने Internet पर देख ली, उसके लिए आपने कोई पेमेंट भी नहीं की। तो जो रॉयल्टी का फॉर्म है या किसी और भी चीज़ के बारे में अगर हम इंगित करें तो ये नियमतः गलत है। अगर आप उसी फिल्म को डाउनलोड करने के लिए कुछ सर्टेन अमाउंट पे करते हैं किसी की चीज़ें, फिर वो चीज़ें लीगलाइज हो जाती हैं। इसलिए कहा जाता है डाउनलोड जो बहुत सारी सूचनाएँ आप करते हैं, अगर ज़रूरत है बहुत सारी फ्री सूचनाएँ भी अवेलेबल हैं जिनको आप कर सकते हैं, जहां पर पेड सर्विसेज हैं वो आप उनको पेड के तरीके से इस्तेमाल कीजिए। ऐसा ही नहीं, आज नेट एटिकेट्स के थ्रू आप इन बहुत सारी नेट में सॉफ्टवेयर्स फ्रीली अवेलेबल हैं, आप उनको परमिशन लेके सिर्फ शायद उनके लिए रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी होता है, आप उनको रजिस्टर्ड कराइए और उनकी सुविधाओं का पूरा का पूरा इस्तेमाल कीजिए। रजिस्ट्रेशन कराने का मतलब एक तरीके से एक्नॉलेजमेंट हो गया कि आप ये मान रहे हैं कि आप उनकी, उनके द्वारा प्रदान की गई सारी सर्विसेज का इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसा कि आप जब ईमेल अकाउंट खोलते हैं तो आपको अपने से संबंधित कुछ जानकारी देनी होती है। आप भले ही फ्री सर्विसेज इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन अगर कर को कोई दिक्कत आती है तो जो आपकी सारी सूचनाएँ उस ईमेल अकाउंट होल्डर के पास अवेलेबल है। दूसरे शब्दों में एक तरीके से आप एक्नॉलेज कर रहे हैं कि आप उनकी सर्विसेज को फ्रीली इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये भी चीज़ें आपको जाननी चाहिए, क्योंकि नेट एटिकेट्स के कुछ रूल्स हैं जिनको आपको फॉलो करना चाहिए और उन रूल्स को फॉलो कर करके आप नेट की चीज़ों को और अच्छी तरीके से बना सकते हैं। साथ-साथ में कुछ और भी चीज़ें जो डिफरेंट पॉलिसीज उससे रिलेटेड आती रहती हैं उनकी भी जानकारी आपको रखनी चाहिए। जैसा मैंने आपको बताया कि नेट एटिकेट्स अलग चीज़ है, साइबर लॉ अलग है, लेकिन आपको ये चीज़ें जाननी चाहिए कि आपके द्वारा कंप्यूटर एक्सेस करने से किसी और को दिक्कत ना हो। कभी-कभी कुछ आप ऐसी एक्टिविटीज़ करते हैं जिससे वो दूसरों के लिए बहुत हार्मफुल हो जाता है। इन चीज़ों का भी आपको ध्यान होना चाहिए। अक्सर लोग अपने कंप्यूटर से दूसरे के कंप्यूटर को भी कंट्रोल करने की कोशिश करती है। ऐसी सुविधाएँ बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, तो नेट एटिकेट्स में कुछ चीज़ों को ध्यान रखना बहुत ही ज़रूर आवश्यक है, जिसका इस्तेमाल करके आप नेट एटिकेट्स या दूसरा जो ईमेल एटिकेट्स की चीज़ें हमने आपको बताई, ईमेल में कैसे भेजना है, ईमेल में क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए आपको इस्तेमाल करने के लिए, वो जानना आवश्यक है। वेबसाइट और वेब में अंतर अभी हमने आपको पहले बताई, differentiate between website and web page. Website और वेब पेज में क्या अंतर होता है, आपने जो देखा, जो आपके सामने ये दिखाई पड़ा, ये वेबसाइट है और इसके साथ ही आप अगर देखेंगे तो वेबसाइट से अभिप्राय बहुत वेब पेजों के समावेश है तथा प्रत्येक वेबसाइट का एक यूनिक एड्रेस होता है, जिसे हमने बताया था आपको URL, a uniform resource locator, जो आपकी वेबसाइट का नाम होता है और इससे ही आप वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं।
वेब पेज जो आपकी वेबसाइट खोलते ही जो आपको पेज नज़र आते हैं वो उसको हम वेब पेज के नाम से जानते हैं। मूलतः ये जो उस आपकी जो संबंधित जानकारी है वो इसमें समाहित होती है। तो आपने अगर किसी विश्वविद्यालय की वेबसाइट खोली तो उसके वेब पेज पर उस एडमिशन से रिलेटेड, एग्जामिनेशन से रिलेटेड या और भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ से रिलेटेड जो सूचनाएँ होती हैं, जो लिखी होती हैं, उसको हम वेब पेज कहते हैं। वेब पेज एक सिंगल वेब डॉक्यूमेंट फाइल के पेज को कहते हैं जो कि वेबसाइट से जुड़ा होता है तथा HTTP hyper text transfer protocol का प्रयोग करता है। इस पेज पर बहुत सारी जानकारी होती है। इसे HTML hyper text markup language या और भी बहुत सारी चीज़ों की मदद से बनाया जा सकता है। आपने देखा होगा, आपको चाहें तो टाइप करके वेब पेज पर इन सभी प्रोग्राम्स के थ्रू अपलोड भी कर सकते हैं, जो आपकी वेबसाइट के ऊपर सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी। तीसरी एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है जिसको हम आमतौर पर वेब पोर्टल के नाम से जानते हैं। पोर्टल Internet और विश्वव्यापी वेब के संदर्भ में वेबसाइट के समूह को कहा जाता है। जैसे कुछ वेब पोर्टल हैं www.yahoo.com, indiatimes.com, khoj.com are few web portals. ये वेब पोर्टल्स के नाम से जानते हैं, ये डिफरेंट वेबसाइट्स का समूह है। Different types of internet service servers हमने आपको बताए, जैसे FTP file transfer protocol, Gopher, HTTP, mail, news, ऐसे डिफरेंट टाइप की सर्विसेज भी हैं। एक और महत्वपूर्ण चीज आईपी एड्रेस। एक Internet प्रोटोकॉल को आईपी एड्रेस के नाम से जाना जाता है। इसका प्रयोग ईमेल करने तथा Internet से जुड़ने के लिए किया जाता है। यह चार नंबरों का कोड बन, बनाया जाता है जो कि जीरो से 255 तक होता है। हर एड्रेस के बीच में तीन डॉट्स होते हैं, आपने जैसा देखा 192.168.0.255। हर एक का अपना एक सिग्निफिकेंस है इन नंबर्स का जो डिफरेंट पार्ट्स में है, और हर एक पार्ट कुछ न कुछ चीजें इंगित करता है। जैसे IP address six nine point dot three zero point one two four. What is my IP address? What is my operating system name?
What is my host name, इन सभी सूचनाओं की जानकारी इन आईपी एड्रेस के थ्रू आप प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए आईपी एड्रेस का एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान इसमें होता है, जिसके थ्रू आप सारी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। धन्यवाद।
धन्यवाद सर, हम Internet पर अंतर्जाल जाल पर बात करने के लिए और बहुत सारी ऐसी बातें आपने बताई जो कि हम सोचते नहीं हैं या फिर हमें पता ही नहीं होती है। जैसे कि आपने बताया कि व्हाट टू डाउनलोड, क्या चीज़ हम डाउनलोड करते हैं और वो उसका नुकसान किसी और को होता है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए।
बिल्कुल, जैसे आपने बताया तुलसी जी, हमने आपको अभी थोड़ी जानकारी कम दी नेट एटिकेट और ईमेल के एटिकेट्स के, इनके हर एक चीज़ों को इस्तेमाल करने के लिए एक नियम बने हुए हैं। मैं दोबारा कह रहा हूँ, मैं इसको कानून के फॉर्म में नहीं कह सकता, नियम बने हुए हैं। सुविधाओं का इस्तेमाल गलत ना हो इसके लिए, जैसे ईमेल पर मैंने बताया आपको कि आप उदाहरण के तौर पर आपके पास कोई बहुत बड़ा मैसेज आता है और अमूमन ये देखा जाता अक्सर, या जैसे आप ईमेल की बात ही कहीं करते हैं, आप व्हाट्सएप या किसी भी चीज़ पर मैसेज आया, आपने बिना देखे उस ईमेल को किसी और को फॉरवर्ड कर दिया, ये नियमतः गलत है। क्योंकि किसी का ईमेल अगर आपको आता है तो ये आपके लिए है, आप उसको देखिए। किसी और को फॉरवर्ड करने के पहले आपको उस सेंडर से जिसने आपको वो जानकारी दी है उससे ये जानना होगा कि क्या ये मेल मैं किसी और को भेज सकता हूँ या नहीं। कभी-कभी ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियां आपको कोई अटैचमेंट शोध से संबंधित है या किसी और चीज़ के बारे में आपको कोई जानकारी आपके किसी दोस्त ने आपके साथ शेयर की, जब तक आप उस दोस्त से या उस किसी संगठन से आप परमिशन नहीं लेते, आप उसके लिए अधिकारी नहीं हैं आप चीज़ों को भेजने के लिए। ऐसे एक बहुत सारी कई चीज़ें छूटे। ईमेल लिखने के भी तरीके हैं कि आप ईमेल को कितना अच्छे तरीके से कम्युनिकेट करना चाहते हैं, उसका भी एक तरीका है। अटैचमेंट्स को कैसे लगाना है, कैसे भेजना है, उसका भी एक तरीका है। तो ऐसे बहुत सारे रूल्स बने हुए हैं वेबसाइट को इस्तेमाल करने के लिए, नेट को इस्तेमाल करने के लिए, ईमेल को इस्तेमाल करने के लिए।
जी बिल्कुल, इन सब नियमों को मद्देनज़र रखेंगे तो हमारा काम भी आसान हो जाएगा। जैसे कि हम ईमेल एक्सचेंज करें या कोई मैसेजेस करें, ये एटिकेट्स को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, ये थे हमारे दो लेक्चर्स Internet के ऊपर और मैं आपको अश्योर करूंगी कि हम आपके साथ फिर जुड़ेंगे इसी तरह के काफ़ी दिलचस्प लेक्चर्स को लेकर। सो इसी के साथ सर आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।
धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, देखते रहिए।